हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खासम खास है आप सभी के लिए। जी हाँ दोस्तों, इसमें लोग देखने वाले social science, सामाजिक विज्ञान, अर्थशास्त्र का पिछले 10 सालों से जो सवाल लगातार पूछे गए हैं वो सवाल आज देखने वाले हैं आप लोग एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इससे सवाल बाहर नहीं आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसका दो पार्ट्स में वीडियो आएगा, दो तीन पार्ट्स में। ये पहला है, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा बड़ा वीडियो होगा तो आप लोगों को देखने में दिक्कत होगा। तो बहुत महत्वपूर्ण सवाल इसमें बिल्कुल छप चुका है, समझ लो। इसमें से सवाल देखने को मिलेंगे, जरूर मिलेंगे। तो भाई एक भी सवाल मिस मत करना, अच्छे से समझ लो, बहुत आसान भाषा में समझा गया है, एक भी क्वेश्चन मिस मत करना, ठीक है। चलिए इस वीडियो को शेयर करता हूँ, जितने आपके दोस्त हैं हर जगह पे शेयर कर दो इस वीडियो को, क्योंकि ये बहुत अच्छा वीडियो है भाई। आप लोग पढ़ोगे अभी खुद पता चल जाएगा, ठीक है। और एग्जाम एग्जाम में इससे क्वेश्चन फंसेंगे आप, पिछले दस साल का क्वेश्चन उठा के देख लो, इसी में से आप पूछे गए हैं, तो इससे बाहर कुछ आने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, मुद्रा को परिभाषित कीजिए। तो मुद्रा धन के उस रूप को कहते हैं जिससे दैनिक जीवन में क्रय और विक्रय की क्रियाएं होती है। मतलब सर, मतलब देखिए मुद्रा क्या है, धन है, धन का एक रूप है जिससे हम लोग क्या कोई चीज खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। मुद्रा का और क्या काम है भाई, किसी चीज को खरीदना और बेचना ही तो मुद्रा दो, कुछ चीज खरीद लो, मुद्रा लो, कोई चीज बेच दो। तो मुद्रा धन के उस रूप को कहते हैं जिससे क्रय या विक्रय की क्रियाएं होती है। मुद्रा का दो कार्य, मुद्रा का दो कार्य, सबसे पहला विनिमय के लिए, विनिमय मतलब लेन देन के लिए। कैसे, किसी भी वस्तु को खरीदने या बेचने के लिए मुद्रा मध्यस्थता की भूमिका, मतलब मीडिएटर का काम करता है। भाई आप किसी को पैसा दोगे तो ही आपको कोई सामान देगा, या फिर आप किसी से पैसा लोगे तो भी तो अपना सामान किसी को बेचोगे ना। मतलब बीच में क्या आ रहा है, मुद्रा आ रहा है। मध्यस्थता की भूमिका कौन निभा रहा है, मुद्रा। धन संचय के लिए हम मुद्रा के रूप में धन को आसानी से संचय कर सकते हैं। जैसे मान लो किसी के खेत में गेहूं हो गया, अब वो गेहूं को स्टोर करके सालों साल नहीं रख सकता है, उसको क्या गेहूं को बेच देगा और पैसा को संचय करके रख सकता है। समझ रहे हो? तो धन संचय के लिए भी इसका उपयोग होता है। अगला प्रश्न है, वाणिज्यिक बैंक से क्या तात्पर्य है? तो देखो, वाणिज्यिक बैंक उन बैंकों को कहते हैं जो लोगों से धन जमा लेती है, ठीक। आप जाके बैंकों में जमा देते हो पैसा, तो उन बैंकों को ही दोस्तों वाणिज्यिक बैंक बोलती है। तथा व्यवसाय के लिए क्या करती है, ऋण भी देती है, ठीक है। मुद्रा को, तो ये सवाल यहीं तक था, ठीक है। और एक सवाल यहाँ पर एक है, यहाँ पर नंबर नहीं दिया, देख लो कि मुद्रा को विनिमय का माध्यम क्यों कहा जाता है, ये एक दूसरा सवाल है, ठीक है, पॉइंट छूट गया है। मुद्रा को विनिमय का माध्यम क्यों कहा जाता है? तो देखो, मुद्रा की सहायता से वस्तुओं और सेवाओं का क्रय विक्रय कर सकते हैं, इसीलिए मुद्रा को विनिमय का माध्यम, विनिमय मतलब लेन देन। भाई मुद्रा को ही विनिमय का माध्यम क्यों? आप मान लो दुकानदार के पास गए, ठीक है, दुकानदार को आप क्या दे दिए, कुछ भी समझ लो दे दिए, ठीक है, एक कुरकुरे का पैकेट दे दिए, तो क्या आपको दूसरा सामान देगा वो? नहीं नहीं देगा। उसको पाँच रुपया दे दोगे तो पाँच वाला दूसरा सामान दे देगा, बट कुरकुरे का पैकेट दोगे उसको पाँच वाला, तो पाँच वाला उस आपको दूसरा सामान नहीं देगा, ठीक है। तो यहाँ पर, या फिर आप एक किलो चावल लेके चल के दुकानदार के पास और कुछ सामान ले लिए, नहीं, कभी कभी हो सकता है अगर दुकानदार को जरूरत हो तो ले लेगा, लेकिन नहीं होगा हर बार। तो मुद्रा क्या करे, पैसा लेके दो, पैसा फेंको तमाशा देखो। तो मुद्रा जो है विनिमय, मतलब मुद्रा से क्या लेन देन कर सकते हैं, कोई चीज़ खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, क्रय मतलब खरीद सकते हैं, विक्रय मतलब बेच सकते हैं, ठीक है।
विदेशी निवेश से क्या तात्पर्य है? तो जब कोई बाहरी देश या कंपनी द्वारा हमारे देश या हमारे देश के कंपनी में निवेश करता है तो उसे विदेशी निवेश कर, विदेशी निवेश मतलब विदेश से हमारे देश में किया गया इन्वेस्ट, किया गया निवेश को विदेशी निवेश बोलते हैं। जब कोई बाहरी देश या बाहरी देश का कोई कम, मतलब बाहरी देश से कोई कंपनी हमारे देश में आकर हमारे देश की कंपनियों में निवेश करता है तो उसे बोलते हैं बाहरी निवेश। ठीक है। अगला प्रश्न है, व्यापार अवरोधक से क्या तात्पर्य? अवरोधक मतलब रुकावट। व्यापार में मान लीजिए सरकार कुछ रुकावट लगा दिया तो उसी को बोलते हैं व्यापार अवरोधक। तो देखो क्या है व्यापार अवरोधक क्या है? तो व्यापार अवरोधक एक प्रकार का प्रतिबंध है, मतलब रुकावट है, ठीक है, जिसका प्रयोग सरकार विदेश व्यापार में वृद्धि या कटौती करने एवं एवं करने एवं कौन सी वस्तु देश में देश में कितनी मात्रा में आयात होनी है या होनी चाहिए, यह निर्णय करने के लिए करती है। ठीक है, समझ गया व्यापार अवरोधक क्या है? देखो समझ लो ध्यान से, व्यापार अवरोधक मतलब व्यापार में रुकावट, ये एक प्रकार का प्रतिबंध है जिसका प्रयोग सरकार करती है। क्या मान लो विदेश से कोई सामान कम मंगवाना है तो उस पर थोड़ा प्रतिबंध लगा देना, देगा, कम मात्रा में सामान मंगाएगा। ठीक है, मान लो किसी देश से, मान लो ईरान से झगड़ा हो गया भारत का, तो ईरान से तेल मंगवाना बंद कर देगा, तो व्यापार अवरोधक लग गया ईरान पर। तो इस प्रकार से ये चीज़ होता है। ठीक है, वृद्धि करने, अगर व्यापार ज़्यादा बढ़ाना है, किसी कोई चीज़ विदेशी ज़्यादा भेजना है तो उस क्षेत्र में ढील दे दी जाएगी। कटौती करना है तो रूल लगा देगा, भाई ज़्यादा यहाँ पर सामान भारत से दूसरे देश नहीं जा सकता है। इस प्रकार से इसको बोलते हैं, मतलब मेन व्यापार में अवरोधक लगाना। ठीक है, कि कितना सामान भारत से जाएगा, कितना भारत आएगा, ये सारा चीज़ व्यापार अवरोधक के द्वारा तय किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां किसे कहते हैं? तो ऐसी कंपनियां जो विश्व के विभिन्न देशों में कारोबार स्थापित करती है उन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहते हैं। मतलब इनका जो कारोबार होगा, इनका जो फैक्ट्री होगा, किसी एक देश में नहीं होगा, विश्व के कई सारे देशों में इसका प्लांट होगा, फैक्ट्री होगा, तो इसको बोलते हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियां। और सिर्फ जो एक देश में लाया उसको राष्ट्रीय कंपनियां बोलेंगे। आयात शुल्क से आप क्या समझते हैं? तो देखो, किसी देश की सीमा पर उस देश में आयात होने वाले वस्तुओं पर लगने वाले शुल्क को आयात शुल्क कहते हैं। ठीक है, जैसे ये भारत का बॉर्डर है, ठीक है, अब अमेरिका से कोई सामान आ रहा है, अब इस बॉर्डर पर ना उस आने वाले सामान पर टैक्स लगेगा, उसी को बोलते हैं आयात शुल्क या आयात टैक्स जो बोलो। तो किसी देश की सीमा पर उस देश में आयात होने वाले, ठीक है, भारत में आ रहा सामान, वस्तु पर लगने वाले शुल्क को क्या बोलते हैं? आयात शुल्क। मुद्रा को विनिमय का माध्यम क्यों कहा जाता है? तो मुद्रा तो हम पहले ही बताया ना कि इससे लोग खरीद या बेच सकते हैं, इसलिए मुद्रा को विनिमय का माध्यम कहा जाता है, क्रय विक्रय कर सकते हैं। भारत में केंद्र सरकार की तरफ से करेंसी नोट कौन जारी करता है? तो भाई RBI, reserve bank of India note जारी करता है ना, कड़ा कड़ कड़कड़ा नोट, कड़कड़ा एकदम कड़क कड़क नोट, ठीक है, कड़क कड़क नोट जारी करता है। वस्तु विनिमय किसे कहते हैं? वस्तु विनिमय मतलब क्या? किसी एक वस्तु को देकर, देखकर नहीं देकर, ठीक है, किसी एक वस्तु को देकर दूसरे वस्तु का लेना ही वस्तु विनिमय कहलाता है। जैसे क्या, आप किसी को एक किलो चावल दे दिए और उसके बदले में क्या ले लिया, सब्जी ले लिए एक किलो, ठीक है, चाहे जितना भी उस अनुपात में जो मूल्य उचित हो उस अनुसार सब्जी ले लिए, तो इसको बोलते हैं क्या, वस्तु विनिमय, वस्तु का लेन देन, ठीक है। पहले के समय में जब मुद्रा प्रचलित नहीं थी तब किसी एक वस्तु को दे करके दूसरे अपनी जरूरत के अनुसार दूसरी वस्तु लिया जाती थी, ठीक है। अभी का टाइम ये प्रचलित नहीं है। पहले जब मुद्रा पैसा वैसा नहीं था लोगों के पास, ठीक है, तो क्या एक चीज दे करके दूसरा चीज लिया जाता था, इसको बोलते हैं वस्तु विनिमय, ठीक है। और अभी मुद्रा आके पैसा आके इसको खत्म कर दिया है, क्योंकि पैसा लो, कोई सामान है आपके पास बेच दो पैसा लेके, फिर पैसा देके दूसरा कहीं से और खरीद लो। निर्धनता की परिभाषा लिखिए, ठीक है, Write the definition of poverty. देखो, निर्धनता का अर्थ उस रासायनिक प्रक्रिया से है जिसमें मनुष्य अपने जीवन की आधारभूत या बुनियादी आवश्यकता को पूरा करने में भी सक्षम नहीं है, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है, <clears throat> निर्धनता, यहाँ पर रासायनिक वाला मत याद रखना। निर्धनता का अर्थ उस प्रक्रिया से है, रासायनिक को मत याद रखना, उस प्रक्रिया से है जिससे मनुष्य अपने जीवन की आधारभूत या बुनियादी आवश्यकता को भी पूरा नहीं करने में सक्षम नहीं हो पाता, जैसे खाना, कपड़ा और मकान, ठीक है। लोगों के पास अगर ये भी नहीं होगा तो कह सकते हो निर्धन है। अगर किसी खाना, रोटी, कपड़ा और मकान है तो कैसे वो निर्धन नहीं है, खा सक रहा है, रह रहा है, कपड़ा मिल रहा है पहनने के लिए, तो निर्धन नहीं का। अगर ये बुनियादी आवश्यकता ही पूरी नहीं हो रही तो कह सकते हो निर्धन है, ठीक है। विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ के दो उद्देश्यों को लिखे, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के दो उद्देश्य लिखना है। देखो, विश्व व्यापार संगठन के दो उद्देश्य निम्नलिखित है। क्या? सबसे पहला इसका मुख्य उद्देश्य विश्व के देशों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को इस प्रकार पर संचालित करना है कि उसमें समानता हो, खुलापन हो और वह किसी भी के साथ भेदभाव न करे। मतलब विश्व के जो हर एक देश एक दूसरे देश के साथ व्यापार कर सके, इसमें कोई भेदभाव नहीं हो। चलो भाई, क्या बोल रहा है, मुख्य विश्व यह देशों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को इस प्रकार संचालित करना है कि उसमें कोई समानता हो। मतलब भारत से कोई सामान जाकर अमेरिका में बेच रहा है, ठीक है, तो उसमें सही दाम मिलना चाहिए, खुलापन हो, कोई भेदभाव ना हो भारत के साथ। तो यही है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का अर्थ। विश्व व्यापार संगठन व्यापार के झगड़ों को निपटा। अब दो देशों के बीच मान लो झगड़ा हो गया तो इसको कौन निपटाएगा? व्यापार करते करते मान लो मारपीट हो गया, झगड़ा मतलब कुछ भी झगड़ा हो गया सभी, तो इसको निपटाएगा वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसको निपटाता है, ठीक है, ये झगड़ों को निपटाता है। बैंकों के आय के मुख्य स्रोत क्या है? तो बैंकों के आय का मुख्य स्रोत देखिए क्या है, व्यक्तियों को कई तरह के लोन देते हैं, ये कम, ये इस और लोन और, और इस लोन से मिलने वाला ब्याज ही बैंकों की कमाई का मुख्य स्रोत है। मतलब क्या, बैंक क्या करता है, बैंक कई प्रकार के लोन देते हैं और इस लोन से मिलने वाला जो ब्याज होता है ना, यही इसकी मेन कमाई होता है। कैसे सर? आप बैंक में पैसा जमा कर दिए, ठीक है, मान लो कुछ भी, आपको सालाना चार परसेंट मिलता है, इससे भी कम मिलता है, और यही बैंक क्या करता है, इस पैसा को दूसरा आदमी को ऋण दे दिया और उससे बारह परसेंट का सालाना ले रहा है या दस परसेंट का, बारह परसेंट ले रहा है, तो भाई आठ परसेंट का सीधा सीधे बैंक को लाभ हो रहा है, समझ रहे हो? तो इस प्रकार बैंक ऋण से लाभ कमाते हैं। व्यापार और विदेश नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण प्रक्रिया में किस प्रकार सहायता पहुंच-, सहायता पहुंचाती है, किन तीन प्रक्रियाओं का उल्लेख करें। देखो बोला व्यापार और विदेश नीति मतलब कुछ ऐसे नियम और ऐसे कुछ कानून जो ढील दिया गया है, जो सरकार द्वारा ढील दिया है, उससे वैश्वीकरण की प्रक्रिया मतलब जो विभिन्न देश विभिन्न अलग अलग देशों के साथ व्यापार करेगा उससे किस प्रकार का सहायता पहुंचा है, ध्यान से देखिए। तो विकसित देशों की बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां छोटे उत्पादकों को उत्पादन का ऑर्डर देती है। जैसे विकसित देशों डेवलप्ड कंट्रीज के बड़ी जो अंतर्राष्ट्रीय बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं, ठीक है, अनेक राष्ट्रों में उनका कंपनी है, तो वो क्या छोटे छोटे जो उत्पादक होते हैं, छोटे छोटे जो फैक्ट्रीज होते हैं, उनको माल का ऑर्डर दे देता है कि भाई इतना बना देना, जैसे वस्त्र, जूते, चप्पल एवं खेल के सामान ऐसे उद्योग है जहां विश्व भर में बड़ी संख्या में उत्पादन किया जाता है। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के इन उत्पादों की आपूर्ति की जाती है, फिर इन्हें अपने ब्रांड नाम से ग्राहकों को बेचती है। मतलब क्या, बहुराष्ट्रीय कंपनियों को इन उत्पादों की आपूर्ति की जाती है, जो भाई छोटे छोटे कंपनियों को उत्पादन का ऑर्डर दे दिया, अब उन कंपनियों से माल उठा लिया और अपना टैग टाइटल डाल दिया, ब्रांड दे दिया, ठीक है, और ग्राहक को बेचेगा। बहुराष्ट्रीय कंपनियों के निवेश का सबसे आम रास्ता स्थानीय कंपनियों को खरीदना और इसके बाद उत्पादन का प्रसार करना होता है, ठीक है। मतलब क्या सर, मतलब छोटे मोटे जो स्थानीय कंपनी होते हैं ना लोकल का, उसको या तो खरीद लेगा या फिर उसमें निवेश करेगा, ठीक है, मतलब उसमें इन्वेस्ट करके कंपनी को और बड़ा बना के और माल का उत्पादन करेगा, ठीक है, ये चीज़ है। और इस प्रकार दोस्तों व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण, मतलब इस प्रकार से वैश्वीकरण प्रक्रिया में सहायता पहुंचती है, मतलब विभिन्न देश एक दूसरे दूसरे देश के साथ व्यापार कर सकता है, ठीक है। चलो देखो नेक्स्ट, वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? वैश्वीकरण मतलब होता है विभिन्न देशों का अर्थव्यवस्था का जुड़ाव, विभिन्न देश एक दूसरे देश के साथ मिलकर व्यवसाय करेंगे, इसी प्रक्रिया को बोलेंगे वैश्वीकरण। विश्व के विभिन्न देशों के बीच अर्थव्यवस्था के परस्पर जुड़ाव को वैश्वीकरण बोलते हैं। अर्थव्यवस्था क्या है? तो अर्थव्यवस्था मतलब भाई भारत कितना तेज प्रगति से बढ़ रहा है, भारत में आर्थिक दृष्टि से भारत की स्थिति क्या है, ठीक है, भारत में किस प्रकार का व्यवसाय हो रहा है, ये सब क्या भारत की अर्थव्यवस्था ही तो है। भारत पैसा की दृष्टि से कितना मजबूत हो रहा है, तो भारत उतना अर्थव्यवस्था, भारत की उतनी अर्थव्यवस्था मजबूत हो रही है, ठीक है। जैसे कोई कंपनी अगर जूते का निर्माण कर रही है, अर्थव्यवस्था समझ गया क्या अर्थव्यवस्था मतलब कि विश्व के विभिन्न, वैश्वीकरण मतलब कि विश्व के विभिन्न देश के बीच की अर्थव्यवस्था के परस्पर जुड़ाव को ही, मान लो भारत जाके अमेरिका में व्यवसाय कर रहा है, अमेरिका आके भारत में व्यवसाय कर रहा है, इस प्रकार से। जैसे कोई कंपनी अगर जूते का निर्माण करती है तो उस जूते को विश्व के हर एक देशों में बेच सकता है और यह वैश्वीकरण के कारण ही संभव होता है। अगर वैश्वीकरण ऐसा वैश्वीकरण नहीं होता तो अपने देश में ही रहेगा जाता, विदेशों में जाकर सामान नहीं दे बेच पाता, तो फिर वैश्वीकरण अगर नहीं होता तो ऐसा होता। बहुराष्ट्रीय कंपनियां किन्हें कहते हैं? तो ये तो हमको पहले ही बताया कि भाई जिसकी कंपनी एक देश में नहीं, बहुत सारे राष्ट्रों में होती है, बहुत सारी कंपनी में होती है, ठीक है। क्या बोल रहा है? ऐसी कंपनियां जो विश्व के विभिन्न देशों में कारोबार स्थापित करती है और उन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनी उन्हें बहुराष्ट्रीय कंपनियां कहती है। यह कंपनी अपने देश के अलावा और भी बहुत सारे देशों में वस्तुओं तथा सेवाओं का उत्पादन करता है। वस्तु मतलब कोई भी चीज़ प्रोडक्ट तैयार करेगा, या फिर सेवा जैसे हो सकता है एयरलाइंस खोल दे जाके, हो सकता है अच्छे अच्छे होटल्स बना दे, ये भी सेवा हो जाएगा। इन कंपनियों की अपने देश के अलावा और भी देशों में संपत्ति होती है। बिल्कुल संपत्ति होगा भाई, बहुराष्ट्रीय कंपनी है, अनेक राष्ट्रों में संपत्ति होगा। अगला प्रश्न है, विकास में ऋण की भूमिका का विश्लेषण, मतलब विकास में जो है ऋण की क्या भूमिका होती है? तो भाई विकास में ऋण की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है, पता है, क्योंकि कोई भी व्यक्ति ऋण लेकर नया कारोबार शुरू कर सकता है। भाई बैंक से ऋण ले लिया, कोई एक नया व्यवसाय शुरू कर दिया, नया उद्योग लगा दिया, ठीक है, नया उद्योग लगा सकता है, या वस्तुओं का व्यापार कर सकता है, किसी वस्तु का व्यापार कर सकता है, कपड़े का, कुछ भी का, ठीक है, जिससे उसकी आय में क्या होगी, वृद्धि होगी और उसका जीवन स्तर सुधरता है, जिससे उसके क्या, उसको इनकम होता है और धीरे धीरे उसका जीवन स्तर सुधरता है। साइकिल से बाइक में आएगा, बाइक से कार में जाएगा, इस प्रकार से, ठीक है। अदर ऋण, अभी मैं एक उस तरह एग्जाम्पल दिया, इस प्रकार क्या होता है, जीवन स्तर सुधरेगा। अतः ऋण देश के विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है, बिना ऋण के विदेश का अर्थव्यवस्था चल ही नहीं सकती है।
नेक्स्ट, ऋण की शर्त क्या है? तो शर्तों को उल्लेख करना है। तो देखो ऋण का शर्त मतलब कंडीशन क्या है, आप बैंक में जाओगे तो आपको तो कुछ तो कर शर्त बोलेगा कि भाई ये पूरा करना है तभी आपको ऋण मिलेगा। तो क्या है, ऋण लेने वालों को बैंकों को अपनी आय का प्रमाण पत्र देना पड़ता है। भाई बैंक में आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कि आप सालाना कितना कमाते हो। सिक्योरिटी के रूप में बैंक में कुछ जमा करना पड़ता है, ठीक है, मतलब आप बैंक में क्या जमा करते हो एज ए सिक्योरिटी, हो सकता है वो आपका सर्टिफिकेट हो, हो सकता है वो आपकी जमीन के कागजात हो, कुछ भी हो सकता है। ऋण लेने के लिए गारंटर का होना आवश्यक है। गारंटर मतलब भाई आपके दोस्त हो सकते हैं, कोई भी आपके साथ जो जाएगा उसको गारंटर हो सकता है, लेकिन वहाँ अगर आप ऋण ना चुकाओ तो आपके गारंटर को जवाबदेही होगी ऋण चुकाने की, इसलिए गारंटर किसी का बनना तो सोच समझ कर बनना, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया। अगला प्रश्न है, अतिरिक्त मुद्रा वाले लोग और जरूरतमंद लोगों के बीच बैंक किस तरह मध्यस्थता करता है? अतिरिक्त मुद्रा पर लोग मतलब जिसके पास बहुत सारी मुद्रा होती है, पैसा होती है, और जरूरतमंद लोग जिसको पैसा की जरूरत होती है, किस तरह मध्यस्थता मीडिएटर काम करता है बैंक? तो देखो अतिरिक्त मुद्रा वाले लोग अपना अतिरिक्त धन, अपना जो एक्स्ट्रा धन होता है उसको बैंकों में जमा कर देते हैं, जहां से उन्हें ब्याज मिलता है। क्या मिलता है? ब्याज। और धन भी सुरक्षित रहता है भाई, धन तो सुरक्षित रहेगा ही बैंक में, उतना घर में नहीं रहेगा। बैंक उस जमा राशि को ऋण देने के लिए प्रयोग करता है। बैंक क्या करता है, उस जमा राशि को ऋण देने के लिए प्रयोग करता है, किसी को ऋण देता है, जिससे जरूरतमंद लोगों को उचित दर पर ऋण मिल जाता है। जिससे क्या होता है, जरूरतमंद लोगों को उचित दर पर ऋण मिल जाता है। इस प्रकार बैंक अतिरिक्त मुद्रा वाले लोग और जरूरतमंद लोगों के बीच मध्यस्थता की भूमिका निभाता या करता है, ठीक है। क्योंकि बैंक में जाके बड़ा आदमी पैसा जमा कर दिया, जो गरीब आदमी है जिसको पैसा की जरूरत है जाके बैंक से ऋण ले लिया, तो बीच का काम कौन किया, बैंक किया, ठीक है। तो वो मध्यस्थता का काम निभाया बैंक। <clears throat> क्या कारण है कि बैंक की कुछ बैंक कुछ कर्जदारों को कर्ज देने से तैयार, कर्ज देने के लिए तैयार नहीं होते? क्यों कर्ज नहीं देते भाई? तो देखो बैंक कुछ कर्जदारों को कर्ज देने के लिए तैयार नहीं होते, इसलिए तैयार नहीं होते क्योंकि भरोसेमंद कर्जदार नहीं होते, भरोसेमंद नहीं होते वो, ठीक, विश्वास नहीं होते, अर्थात ये ऋण की शर्तों को पूरा नहीं कर पाते। हो सकता है वो ऋण की शर्तों को पूरा ना करे, ठीक है। बैंक देखेगा भाई क्या क्या शर्त होना चाहिए, वो तो देखेगा इसका इनकम कितना हो सकता है, इसका इनकम कम हो कि पैसा ना लौटा पाए, ठीक है। उनके पास उनके पास उनके उनके ऋण वापस करने की क्षमता विश्वसनीय हो, नहीं होती तथा उनके पास गिरवी रखने के लिए कोई भी संपत्ति नहीं होती, हो सकता है, जिसके कारण बैंक उन्हें ऋण देने से कतराते हैं। श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करता है? देखो श्रम कानून में लचीलापन, लचीलापन मतलब क्या, मोदी सरकार जो श्रम कानून लाएगा मान लो, उसमें बहुत सारा ढील दे देगा, ठीक है। इस प्रकार समझ लो जैसे कुछ कानून लाया जिसमें बहुत सारे नियम लगा दिए कि भाई बाहरी कंपनी आके यहाँ निवेश नहीं कर सकता है, अगर कोई कंपनी बनाएगा तो उसका सालाना टर्नओवर एक लाख करोड़ होना चाहिए, इस प्रकार से। तो बहुत सारी कंपनी इसमें कट जाएगा, छट जाएगा, नहीं कर पाएगा काम। लेकिन जब ये सब हटा दिया जाएगा कि नहीं भाई कोई भी कंपनी आके लगा सकता है, इसका पैसा हो, तो बहुत कोई आके लगाएगा, तो उसको बोलता है लचीलापन, कानून में ढील ढील देना। तो श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को महत्वपूर्ण मदद करता है। श्रम कानूनों में लचीलापन से बहुराष्ट्रीय कंपनियां किसी देश में निवेश करेगी जिससे नए उद्योग स्थापित होंगे, ठीक है। क्या हो गया, बहुराष्ट्रीय कंपनियां किसी देश में निवेश करेगी जिससे नए उद्योग स्थापित होंगे, नए रोजगार उत्पन्न होंगे तथा साथ ही साथ इन उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति करने वाले स्थानीय कंपनियां का भी विस्तार होगा।
ठीक है, होता समझ लो, अगर कानून में लचीलापन होगा तो बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ किसी भी देश में जाकर निवेश करेंगी, क्योंकि भाई वो कानून वहाँ लचीला हुआ है, कानून अच्छा किया है फैक्ट्री बिजनेसमैन के लिए, ठीक है। और क्या बोला, इन उद्योगों कच्चे माल की आपूर्ति करने वाले स्थानीय कंपनियों का भी विस्तार होगा। अब जो फैक्ट्री चलेगा उनको कच्चा माल भी चाहिए, तो उनके लिए जो छोटा मोटा कंपनी वो लोग भी अच्छा चलने लगेगा। श्रम कानूनों में लचीलापन के बाद अनेक कंपनियों को लाभ होता है, ठीक है, सब किसी एक को नहीं होता है भाई, अनेक कंपनियों को लाभ होता है। नेक्स्ट है <clears throat> सरकारी अधिक विदेशी निवेश आकर्षित करने का प्रयास क्यों करती है? तो सरकारी निम्नलिखित कारणों से अधिक विदेशी निवेश आकर्षित करने का प्रयास करती है। सबसे पहला क्या, यह आर्थिक गतिविधियों करने के लिए आवश्यक पूंजी प्रदान करता है, जो बदले में सकल घरेलू उत्पाद को बढ़ावा बढ़ाता है, मतलब जीडीपी को बढ़ाता है, ठीक है। सरकार अगर ज़्यादा विदेश से ज़्यादा पैसा आएगा तो भारत का ज़्यादा जीडीपी बढ़ेगा। जीडीपी मतलब क्या, कुल साल में कितना खरीदा गया, कितना बेचा गया, इसका अंतर। तो ये जो होता है ना भाई, ये ये अगर जितना ज़्यादा भारत में पैसा आएगा उतना जीडीपी बढ़ेगा। ये चलिए अगला पॉइंट देखते हैं। देखिए रोजगार के अवसर वृद्धि मतलब क्या, समझ गए, ये रोजगार के मौके बढ़ाते, अवसर बढ़ाता है और सरकार के आवश्यक कर आय प्रदान करता है। मतलब बाहरी जो कंपनी सर टैक्स जो भरेगी वो किसके पॉकेट में जाएगी, सरकार के पॉकेट में जाएगी ना। तो सरकार के लिए क्या कर आय प्रदान करता है, टैक्स प्रदान करता है बाहरी कंपनी सब, ठीक है, विदेशी कंपनी सब। अगला पॉइंट, सॉरी अगला क्वेश्चन, व्यापार और विदेश नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण की प्रक्रिया में किस प्रकार सहायक है? ये पाँच नंबर या सवाल है, देखो ध्यान से। व्यापार, सॉरी पाँच नंबर नहीं, ये भी तीन नंबर वाला सवाल है, ठीक है, लघु उत्तरीय प्रश्न। व्यापार और विदेश नीति का उदारीकरण वैश्वीकरण की प्रक्रिया निम्नलिखित प्रकार से सहायक है, ठीक है। अरे तो बता दिए अभी कुछ देर पहले, ठीक है, वही सवाल है, रिपीटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मुद्रा आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की समस्या को किस प्रकार सुलझाती है, उदाहरण देकर समझाइए। बिल्कुल ये पाँच नंबर वाले सवाल है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मुद्रा जो है आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की समस्या को बहुत अच्छी तरह सुलझाती है। कैसे सुलझाती है भाई वो भी बता दो। देखो जिस व्यक्ति के पास मुद्रा है वह इसका विनिमय किसी भी वस्तु या सेवा खरीदने के लिए आसानी से कर सकता है, ठीक है, कोई भी वस्तु आसानी से खरीद सकता है। आवश्यकताओं का दोहरा संयोग विनिमय प्रणाली की अनिवार्य विशेषता है। क्या अगर किसी को पैसा है तो कुछ भी खरीद सकता है ना, आसानी से खरीद सकता है। आवश्यकताओं का दोहरा संयोग विनिमय प्रणाली की एक अनिवार्य विशेषता है, ठीक है। आवश्यकता दोहरा संयोग मतलब क्या, आ, हमें जिस वस्तु का जरूरत है, ठीक है, वो किसी और के पास है, ठीक है, और किसी और को जो वस्तु जरूरत है वो मेरे पास है। मतलब भाई एक, एक आदमी है, इसके पास गेहूँ है, ठीक है, और एक आदमी है इसके पास चावल है, तो दो इसको, इसको, इसको गेहूँ चाहिए तो ये इससे ले लेगा, और एक को चावल चाहिए इससे ले लेगा, तो इसको बोलते हैं आवश्यकता को दोहरा संयोग, ठीक है। लेकिन हाँ, ऐसा आदमी आपको ढूंढना पड़ेगा जी कि जो आपके पास जो वस्तु है उसे वो चाहिए, तब तो आप उसे लेन देन करोगे ना, ठीक है। विनिमय तो क्या हो, देखो अब क्या होता है, जहाँ मुद्रा का उपयोग किए बिना, मतलब जहाँ दोहरा संयोग होता है ना वहाँ मुद्रा नहीं चाहिए भाई, आप वस्तु आदान प्रदान कर लो कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ मुद्रा का उपयोग किए, किए बिना वस्तु का विनिमय होता है। इसकी तुलना में ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ मुद्रा का प्रयोग होता है, क्या होता है, इसकी तुलना में विनिमय दोहरा संयोग की तुलना में, इसकी तुलना में ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ मुद्रा का प्रयोग होता है मुद्रा महत्वपूर्ण मध्यवर्ती भूमिका प्रदान करके आवश्यकताओं के दोहरे संयोग की जरूरत को खत्म कर देती है। अब मुद्रा आया तो भाई अब दोहरे संयोग की जरूरत ही नहीं है, आपके पास जो सामान है पैसा देके किसी को बेच दो, उससे पैसा सॉरी पैसा लेके किसी को बेच दो, पैसा ले लो और उस पैसे से जाके बाजार से कुछ भी खरीद लो जो मैंने आपका वो, समझ गए। उदाहरण देना है तो देखो, जूता निर्माता के लिए जरूरी नहीं रह जाता कि वो ऐसे किसान को ढूंढे जो न केवल उसके जूते खरीदे बल्कि साथ ही साथ उसको गेहूं भी बेचे, क्योंकि जूता निर्माता तो क्या चाहिए, गेहूं चाहिए खाने के लिए, रोटी। उसे केवल अपने जूते के लिए खरीदार ढूंढना है। बस एक बार उसने जूते को मुद्रा में बदल दिए तो वो बाजार में गेहूं या अन्य कोई भी वस्तु आसानी से खरीद सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हो गया, समझ गया आवश्यकता दोहरा सहयोग क्या है, ठीक है। समस्याओं को किस मुद्रा जो आवश्यकता को दोहरा सहयोग की समस्या किस प्रकार से जाती है, मुद्रा से आप कोई वस्तु खरीद सकते हो, ठीक है। उदाहरण भी आपको बता दिए हम। ऋण के औपचारिक अनौपचारिक स्रोतों के अंतर को स्पष्ट करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो क्या है, ऋण के औपचारिक अनौपचारिक स्रोत में अंतर, ठीक है, एग्जाम में हो सकता, हो सकता है पूछे। तो देखो सबसे पहले क्या, जो औपचारिक स्रोत है ना, ये सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं, जैसे बैंक और सहकारी समितियां औपचारिक स्रोत में। जबकि अनौपचारिक में क्या हो जाए, देखो ये है औपचारिक, ये है अनौपचारिक, ठीक है। ये सरकार द्वारा पंजीकृत होते हैं जैसे बैंक और सहकारी समितियां, ये औपचारिक स्रोत हो गया। और ये सरकार द्वारा पंजीकृत नहीं होते, जैसे साहूकार हो गया, ठीक है, व्यापारी, कोई रिश्तेदार हो गया। तो औपचारिक मतलब क्या, जो सरकार द्वारा, जो गवर्नमेंट द्वारा रजिस्टर्ड होते हैं, ठीक है, जैसे बैंक हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया। लेकिन अनौपचारिक क्या, जैसे आप किसी भी दोस्त से ऋण ले लिए, किसी साहूकार से ऋण ले लिए, वो अनौपचारिक होगा, ठीक है। अगला पॉइंट क्या, इनका ब्याज दर निश्चित होती है। जो औपचारिक है, जो बैंक हो गया ना, इतना बोलेगा पाँच परसेंट, तो सबके लिए पाँच परसेंट मायने है, और हर के लिए अलग अलग नहीं लगेगा, फिक्स है। इनका ब्याज दर निश्चित नहीं होता। उनका ब्याज दर क्या, आप रिश्तेदार से ले रहे हो तो उसके आपके लिए कुछ और लेगा, कम लेगा, ठीक है। किसी साहूकार से ले रहे हो तो हो सकता है ज़्यादा ले ले, मतलब पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, और पर्सन टू पर्सन अपने मतलब उस अनुसार वो चार्ज करता है। <clears throat> अगला है, औपचारिक ऋण के स्रोतों से ऋण लेने पर शोषण नहीं होता है, ठीक है। अगर आप बैंकों से ऋण ले रहे हो ना तो आपको शोषण नहीं कि चलो भाई कहीं भी आपसे मुंह उठा के चला ये मांग दे, ठीक है। आप एक पूरा तरीका प्रोसेस अपनाया जाता है, आपको एक महीना, एक साल, दो साल का टाइम दिया, उस टाइम पीरियड में आप नहीं करते हो तो उसका कोई और तरीका है भाई, ठीक है, बहुत कुछ तरीका होता है, बट आपको उतना शोषण नहीं होता। लेकिन अगर आप अनौपचारिक तरीके से ले रहे हो तो भाई आपको जैसे समय पार हो आपके घर आ जाएगा और डेली डेली मांगनी है, ठीक है, आपको परेशान करेगा, भय दिखाएगा, हो सकता है मार भी खाना पड़े आपको, ठीक है। अगला देखो, इसकी निगरानी जो औपचारिक होता है ना, इसकी निगरानी जैसे बैंक हो गई, इसकी निगरानी कौन करती है, आरबीआई करती है। और इनका उद्देश्य सामाजिक कल्याण के लिए ऋण प्रदान करता होता है। क्या सामाजिक कल्याण के लिए ऋण प्रदान करता करना होता है बैंकों का। क्यों भाई, किसी को ऋण प्रदान करेगा और बिजनेस चला लिया, बिजनेस चल पड़ा तो भाई उसका कल्याण ही तो हो गया। तो इस प्रकार से सामाजिक कल्याण करता ही है। जबकि अनौपचारिक ऋण के स्रोतों से ऋण लेना शोषण होता है, ये तो बता ही दिए। हाँ, इनकी निगरानी आरबीआई नहीं करती है और इनका उद्देश्य केवल लाभ कमाने के लिए होता है। जो अनौपचारिक बैंक होता है ना भाई, केवल इनका उद्देश्य लाभ कमाना होता है, केवल इनका उद्देश्य लाभ कमाना होता है। क्लियर है।
अगला प्रश्न है, एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की भूमिका की विवेचना कीजिए। मतलब कोई भी अर्थव्यवस्था में मुद्रा का, रोकड़ा का, पैसा का, money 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 is the power, इसका क्या भूमिका है वो आपको बताना है। तो देखो, एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। मुद्रा की सहायता से ही हम किसी वस्तु को खरीद या बेच सकते हैं, ठीक है। मुद्रा के बिना आप किसी चीज को खरीद सकते हो नहीं, कोई चीज बेच सकते हो नहीं, आप ऐसे ही थोड़ी किसी को दे दोगे सामान अपना, उससे पैसा लोगे। भारत में तो मुद्रा की बहुत ही अहम भूमिका होती है, क्योंकि मुद्रा के द्वारा व्यापारिक क्रिया सफलतापूर्वक की जाती है। व्यापारिक मतलब कुछ भी बिजनेस करो भाई, मुद्रा तो चाहिए तभी तो कुछ सामान खरीद बेच सकते हो। मुद्रा की सहायता से एक स्थान से वस्तु को खरीद कर दूसरे स्थान पर उसे बेचा जाता है। बजट, ध्यान से देखो, बजट निर्माण, आज बजट आया है एक फरवरी को, ठीक है, तो बजट निर्माण में भी मुद्रा की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। कोई बजट कितना बड़ा है मुद्रा के आधार पर ही उसे मापा जाता है। जैसे बोलता है ना कि भाई मैं किसान क्षेत्र को एक करोड़ दूंगा, एक लाख करोड़ दूंगा, रेलवे सेक्टर को मैं बीस हजार करोड़ दूंगा, मतलब क्या, अब कोई देखो सरकार किसी भी चीज़ को पैसा देती है तो जब मन उठा तब नहीं दी ना, बजट में सबसे पहले पास करता है कि मैं रेलवे सेक्टर को इतना पैसा दूंगा। मान ले रेलवे सेक्टर के लिए रेलवे को स्टेशन, रेलवे नए नए रेलवे स्टेशन बनाने के लिए बीस लाख करोड़ का फंड, बीस लाख करोड़ का फंड पारित कर दिया। तो ये सब बजट में ही होता है। तो किससे, ये किससे, मुद्रा से ही देख रहे हैं कि कितना पैसा किसमें दिया जा रहा है, तो मुद्रा ही तो है सब कुछ इसमें, ठीक है। देश की राष्ट्रीय आय की गणना, ठीक है, मुद्रा में की जाती है। देश की राष्ट्रीय आय की गणना मुद्रा में की जाती है, उसकी विशेष भूमिका होती है जो देश के निवासियों का जीवन स्तर को दर्शाती है। राष्ट्रीय आय कितना है, मतलब राष्ट्रीय आय मतलब कह सकते हो कि भाई पर व्यक्ति का आय कितना है, ठीक है। इससे क्या होगा, वहां के आदमी का जीवन स्तर को दर्शाएगा कि किस प्रकार के आदमी वहां रह रहे हैं, किस प्रकार से। मुद्रा के बिना राष्ट्रीय आय की गणना करना बहुत मुश्किल है, ठीक है। अगर मुद्रा नहीं होगा तो आप राष्ट्रीय आय गणना कैसे करोगे, किसमें बोलोगे भाई चलो भाई राष्ट्रीय आय इतना रुपया है, तो मुद्रा के सहारे ही तो बोलोगे, ठीक है। इस प्रकार किसी भी देश की अर्थव्यवस्था के लिए मुद्रा की बहुत ही अहम भूमिका होती है। इसके अलावा कई सारे उसका उत्तर समझ गए, मुद्रा का उपयोग मतलब मुद्रा की भूमिका क्या है किसी भी देश में, तो आप और बना बना के लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है इसमें जो मैं लिखा। तो ये था दोस्तों आप लोगों के लिए मोस्ट important questions. भाई एक भी सवाल मिस मत करना, देखिए कितना आसान आप लोग समझ गए। एक बार पढ़ लोगे ना, दो बार पढ़ने की जरूरत भी नहीं पड़ेगा इसको, ठीक है। और जरूरत है तो भाई दो गुना स्पीड करके वीडियो को दोबारा रिवाइज कर लो, सारा चीज क्लियर हो जाएगा। और इससे ऑब्जेक्टिव भी बहुत सारे पूछ जाएंगे अगर सब्जेक्टिव को समझ लिए तो, ठीक है। चलिए इसी प्रकार नेक्स्ट वीडियो में जल्द आप लोग से मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।